रमजान का पवित्र माह चल रहा है और पूरे महीने नवास की विशीश महद्व रहता है इस माह में अलगलग परंपराई भी देखने को मिलती है इसे से जुड़ी दाउदी बोहरा समुदाई की भी एक परंपरा है रमजान के पाक महीने में बोहरा समुदाय के नव वही जोडों को गिफ्ट देने की पनपरा है इसमें नवास अदा किये जाने वाला सामान नव वहाईतों को दिया जाता है जिससे उनका जीवन खुशाल बना रहे बोरा समुदाय के अलताफ हुसेन ने बताया कि रमजान के महीने में नए जोड़ों को लेलुतल कदर जो की एक रमजान की अहम रात और दिन माना जाता है इस दिन नए जोड़ों के परिवार के सदस्द एक दूसरे को गिफ्ट देते हैं इसमें लड़की के लिए नमाजी रिद्दा की जोड़ी टी-शर्ट, एत्र, कुरान, तस्बीह, आदी सामान दिये जाते हैं वहीं लड़कों के लिए कुर्टा, साया, कपड़ा, इत्र, वट, टोपी, कुरान और तहसीब की चीज़ें दी जाती हैं जिससे इनका जीवन खुशहाल बना रहे हैं और आने वाले जीवन में किसी तरह की कोई परिशानी नहीं हूँ हर साल की तरह हमारे नमाज में बहुत सारा उत्सा रहता है, पूरे 30 दिन नमाज लोग पढ़ने जाते हैं तो लेडिज, बच्चे और जैंट्स सब आगे बड़े बुड़े पहले तो नमाज की ड्रेस का पूरा तयारी करते हैं और हमारी जो शॉप है वो सबसे पुरा नहीं होगे पूर में बोरा समाज को सर्व कर रहे हैं हम लोग इसमें टोपी और पहरन और जुबे पजा में साय यह सारी चीज़े हम जैंट्स के लिए उपलब करवाते हैं लेडिज जो हमारी है मसले और रिदा और नमाजी जोड़ी वगेरा दुपटे और उसमें मैचिंग टी शिर्ट्स और वो सारी चीज़े हमारे हमेशा उपलब करते हैं और इस बार खास करके जो पहरन जो आता है एक पूरा हमारा उपर से नीचे तक वाइट कुरता लंबा आता है उसमें जेंट्स लोगों का ज्यादा उत्सा नजर आ रहा है तो टोपी गोल्डन जो सिंपल डिजाइन में हो रही है तो यह रमजान पूरा बहुत उत्साहित है हम और हमारे बावा साब भी गलिया कोट है इसलिए क्या है कि हमारे वहां से आना जाना अप डाउन करना भी हो रहा है और गिफ्टिंग में जो यंग्स्टर्स जो है ना वो ज्यादा इसमें इंट्रेस्ट दे रहे हैं तो उसमें खास करके यह मैंने उपलत करवाया पूरा सेट है तो इसमें टूपी है और अच्छी कॉलिटी के जो डिजाइनर कुर्ता साया पजामा जो आ रहा है वह हमारे उपलब है और फिर पर्फ्यूम और नहीं फैशनेबल तस्वी वगेरा और मोजे सॉक्स रुमाल वह सारी उसके इसाप से हम लोगों ने उसका सेट बना रखा है और वह भी तीन कैटेग्री में एक एक मीडियम है एक हाई है और एक एकदम सुप्रीम कॉलिटी भी है और जैसा